नमस्कार। वर्बल रीजनिंग की एक सीरीज की एक हम सुपर डुपर Problem लेके आपके सामने आए हैं। सीरीज के पांच सवाल इस पे आते हैं और प्रीलिम में भी आते हैं, मेन में भी आते हैं। हमारे पास में पांच क्रम से जो अंक और शब्द दिए और इसमें क्वालिटी क्या है कि हर बार जब आगे बढ़ते हैं तो अंक के स्थान पर शब्द और शब्द के स्थान पर अंक आ जाता है। तो पहला पद है टू टी सेवन, फिर आगे गए तो सी टू जे, फिर five E four, H nine I and nine K two. अब हमें यह पूछा गया है कि इसमें जो परिवर्तन जिस क्रम से हो रहे हैं वही क्रम रहेगा तो उत्तर क्या होगा। अब यह तो तय है कि उत्तर में ये दो अंक है, ये एक अक्षर है, फिर दो अक्षर है, एक अंक है। पांचवें नंबर पे साइड में दोनों अंक के अक्षर है तो हमारा उत्तर होगा जिसमें साइड में दोनों अक्षर होंगे और बीच में अंक होगा। तो पॉसिबिलिटी है Problem नंबर एक हो सकती है, Problem नंबर थ्री हो सकती है और Problem नंबर फाइव हो सकती है। Two and three, two and three is reject, two and four, two and four reject. Okay, चलिए इसमें क्या हुआ तो पहले पद टू टी सेवन में क्रमशः एक दो तीन जोड़े तथा अंक का मान अक्षर में तथा अक्षर का मान अंक में बदल दिया। अंक अक्षर को बदलने का क्रम हमेशा जारी रहा और यह हमारे उत्तर में भी जारी रहेगा। एक विशेष बात आप विद्वान साथियों की नजर में लाना चाहता हूं कि रीजनिंग के अंदर रीजनिंग गणित नहीं है, गणित सहायक है लेकिन गणित अंतिम नहीं है। रीजनिंग में अगर सीरीज के अंदर दो पद को जोड़ने पर अगर मान दहाई में आता है तो इकाई वाला अंक लिखा जाता है, चाहे वह अंक में लिखना हो चाहे वह अक्षर में लिखना हो। जैसे यदि हमें दहाई में चौबीस आया तो हमारे चार लिखा जाएगा, अगर अंक लिखना है तो चार लिखा जाएगा और अगर अक्षर लिखना है तो चौथा अक्षर डी लिखा जाएगा। यह आपको ध्यान रखना है, ये इसमें आपको बहस करने का अधिकार नहीं है, ये जो है वो मान्य है और इसे मान्य करना पड़ेगा। अब आइए, अब अपनी रीजनिंग में क्या हुआ। देखिए, हमने इसमें जो सीरीज के अंदर जो क्रम किया, इस क्रम को हम डिफाइन करते हैं वन टू थ्री। हमने कोई एक प्रकार की क्रिया पहले में की, फिर वही क्रिया दूसरे में की, उसी क्रम में फिर तीसरे में, फिर जब हम चौथे में गए तो वापस पहली क्रिया को हमने रिपीट कर दिया, तो हमारा उत्तर हो जाएगा पांचवें में वापस दूसरी क्रिया को करना।
पहले में हमने वन टू थ्री जोड़े, दूसरे में हमने टू थ्री फोर जोड़े और तीसरे में हमने थ्री फोर फाइव जोड़े। थ्री फोर फाइव, पहले में हमने जोड़े वन टू थ्री, फिर टू थ्री फोर, फिर थ्री फोर फाइव। अब हमने क्या किया, वापस वन टू, ये क्रिया नंबर वन, क्रिया नंबर टू, क्रिया नंबर थ्री, हमने वापस क्रिया नंबर वन को रिपीट किया और इसमें वन टू और थ्री जोड़ा। अब हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, इसमें टू थ्री और फोर। हमने क्रिया नंबर एक को रिपीट किया तो उत्तर में क्रिया नंबर दो रिपीट हो जाएगी। तो आइए टू टी सेवन, इसमें एक जोड़, इसमें एक जोड़ा, इसमें दो जोड़ा, इसमें तीन जोड़ा, तो तीन बाईस और दस, तो तीन और दस के स्थान पर तो अक्षर आ गए से और जी, और बाईस के स्थान पर दो आ गया। हमने कहा ना कि अगर दहाई आता है तो एक इकाई लिखी जाएगी, दो आ गया बराबर। फिर हमने दो तीन चार जोड़ा तो क्या आ गया, पांच पांच और चौदह, तो पांच के स्थान पर हमने पांच लिख दिया और इस पांच के स्थान पर अक्षर लिखना पड़ेगा क्योंकि यहां पे अंक है, तो यह अक्षर आ जाएगा ई, और चौदह के स्थान पर हमने चार लिख दिया। फिर हमने तीन चार पांच जोड़े, थ्री फोर एंड फाइव, तो ये हो गया आठ, ये हो गया नौ और ये हो गया नौ बराबर। अब आठ के स्थान पे हमने अक्षर लिखा, नौ के स्थान पर अंक लिखा और फिर नौ के स्थान पर हमने अक्षर लिख दिया एच नाइन वन। अब हमने फिर one two three, two three four, three four five, हमने फिर पहले क्रिया रिपीट की वन टू थ्री, वन टू थ्री, तो एच की जगह हो गया नौ बराबर, नौ की जगह ग्यारह और आई की जगह बारह बराबर। तो अब क्या होगा, नौ की जगह अंक आ गया नाइन, यहां ग्यारह का अक्षर आ गया के और यहां बारह का दो आ गया। तो अब क्या होगा उत्तर के लिए, अब उत्तर के लिए इसमें दो जुड़ जाएगा, ये क्रिया रिपीट हो जाएगी, इसमें दो जुड़ जाएगा, इसमें तीन जुड़ जाएगा, इसमें चार जुड़ जाएगा, तो यहां हो जाएगा ग्यारह, यहां हो जाएगा चौदह और यहां हो जाएगा छह। अब यहां पर ग्यारह और छह की जगह तो हमारे पास में क्या आएंगे, अक्षर। तो ग्यारहवां अक्षर क्या है, के, छठा अक्षर क्या है, एफ, और चौदह की जगह हम चार लिखेंगे तो चार, तो हमारा उत्तर हो गया के फोर एफ, यानी पांचवा आंसर हो जाएगा हमारा के फोर एफ। हमसे जुड़े रहिए और नई नई प्रॉब्लम लेके आपके सामने हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद। जय युवा, जय YUWAM।